Hello everyone, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. मैं हूँ Pragati. तो आज मैं आपके लिए फिर से saree draping का वीडियो लेके आई हूँ, जिसमें कि मैंने आपके साथ एक sri Lankan sari style draping share किया है इस वीडियो में, और दो लुक्स मैंने अपने माइंड से क्रिएट किए हैं, जिसमें कि जो ये लुक है मैंने अभी यहाँ पर पहना हुआ है, ये लुक मैंने क्रिएट किया है, और जो सेकंड वाला लुक है वो आपको वीडियो में देखने के लिए मिलेगा, वो भी मैंने थोड़ा डिफरेंट स्टाइल से ट्राई किया है। तो कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको मेरे ये saree draping का वीडियो कैसा लगा है। तो विदाउट एनी डिले चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
You're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like.
ये जो पिक्चर्स आप अभी देख रहे हैं ये मेरे पुराने saree draping के वीडियो के पिक्चर्स हैं। अगर आप ये वीडियो देखना चाहते हैं तो इनके लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और वीडियो के एंड में भी, तो आप जाके चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने स्टाइल नंबर वन को क्रिएट करने के लिए मैंने ये सिल्क की साड़ी ली है, पर्पल कलर की साड़ी है और पूरे में बॉर्डर है इसमें। और मैंने यहाँ पर अपना क्रॉप टॉप पहना है, मैंने इसका ब्लाउज़ नहीं यूज़ किया है, इसके साथ का क्रॉप टॉप यूज़ किया है। और नीचे मैंने ये ब्लैक कलर की पैंट पहनी है। किसी भी साड़ी को ड्रेप करते समय सबसे पहले आप ध्यान रखेंगे कि आपको अपनी हील्स को हमेशा वियर कर लेना है, जिससे कि आपका जो लुक है वो परफेक्ट आए बिल्कुल। तो मैंने पूरी साड़ी को डबल फोल्ड कर लिया है। यहाँ पर हम फोल्ड करने के बाद ही साड़ी को यूज़ करेंगे और जो पल्लू वाला पार्ट है उसको हम ऊपर लेंगे। तो पूरी साड़ी डबल फोल्ड होने के बाद जो ये पल्लू वाला पोर्शन है इसको हम ऊपर की तरफ क्रॉस करके अपने शोल्डर पर यहाँ पर एक टाइट सा नॉट बना लेंगे। नॉट उतना ही टाइट बनाएंगे जितना कि आपको कंफर्टेबल फील हो, और नॉट इस तरीके से बनाएंगे कि थोड़ा सा वो फ्लावर की शेप आए, उसको बिल्कुल अजीब सा ना लगे, तो उस तरीके से हम यहाँ पर नॉट बना लेंगे। अगर आप नॉट नहीं बनाना चाहते हैं, यानी कि गांठ नहीं लगाना चाहते, तो आप यहाँ पर सेफ्टी पिन से उसको सिक्योर करके कोई भी फ्लावर या ब्रॉच लगा सकते हैं। और जो ये साइड वाला पार्ट है इसको आप यहाँ पर सेफ्टी पिन से सिक्योर कर सकते हैं अगर आप अंदर कुछ नहीं पहनेंगे। बट मैंने यहाँ पर क्रॉप टॉप पहना है तो सेफ्टी पिन की ज़रूरत नहीं है, मैं ऐसे ही रखूँगी इसको। अब हम यहाँ पर साड़ी के बचे हुए पार्ट को इस तरीके से ले लेंगे। लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, आप फुल लेंथ भी रख सकते हैं और हाफ लेंथ भी। बट मैंने यहाँ पर हाफ लेंथ रखी है क्योंकि अगर हम फुल लेंथ रखेंगे तो उतने ही ज़्यादा पिन हमको यूज़ करने पड़ेंगे। तो यहाँ पर इतनी लेंथ लेते हुए हम यहाँ पर इसको एक स्कर्ट का लुक देंगे। तो इस तरीके से हम बैक साइड से लाते हुए पूरी साड़ी को आगे की तरफ यहाँ पर फोल्ड कर लेंगे और ऊपर की साइड हम यहाँ पर सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे और बाकी नीचे की साइड भी हम दो या तीन सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे, जिससे कि जो बॉर्डर वाला पार्ट है वो हमारा फ्रंट में आए। इस बॉर्डर वाले पार्ट को आप साइड में भी रख सकते हैं या फिर बैक में भी रख सकते हैं। मैंने इसको फ्रंट में इसलिए रखा है जिससे कि आगे जो ये बॉर्डर वाला लुक है थोड़ा सा अच्छा लगे। और उसके बाद अभी मैं यहाँ पर आप किसी की हेल्प भी ले सकते हैं पिन लगाने के लिए, बट यहाँ पर अभी मेरी हेल्प के लिए कोई नहीं था तो मैंने खुद से यहाँ पर पिन लगाए हैं। और जहाँ जहाँ से आपको लगे कि ओपन हो रहा है तो वहाँ पर आप सेफ्टी पिन लगा सकते हैं। बस जो ये मैंने आपको ये साड़ी लुक बता रही हूँ इसको आप ना ही ट्राई करें तो अच्छा है, क्योंकि इसमें सबसे बड़ा ड्रॉबैक है जब आप इसमें बैठते हैं तो आगे जहाँ पर हमने सेफ्टी पिन लगाया वहाँ से ओपन हो जाता है। बैठने के बाद आपकी साड़ी स्ट्रेच भी हो सकती है और ख़राब भी हो सकती है। इस लुक को आप तभी ट्राई कीजिएगा अगर आपको किसी स्कूल या कॉलेज फंक्शन में, किसी भी फैंसी ड्रेस कंपटीशन में या किसी यूनिक स्टाइल साड़ी कंपटीशन में जाना हो तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। क्योंकि किसी भी प्रोग्राम या फंक्शन में आपको एक या दो घंटे के लिए इस टाइप का लुक क्रिएट करना होता है और उसके बाद चेंज कर लिया जाता है, तो उस तरीके से आप इस साड़ी लुक को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। स्टाइल नंबर टू हमारा है sri Lankan style saree draping. इसमें हमको क्या करना है, साड़ी को दो पार्ट में डिवाइड करना है और यहाँ पर बेली बटन के पास बीचों बीच हमें एक टाइट नॉट बना लेनी है, क्योंकि हमारी पूरी साड़ी इस नॉट के ऊपर ही रहने वाली है, इसलिए टाइट से गांठ लगाएंगे। और जो ये बीच वाला पार्ट है इसको उठाते हुए हमें बेली बटन के पास यहाँ पर हमें सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेना। ये जो Sri Lankan style saree draping है लगभग धोती स्टाइल से थोड़ी सी डिफरेंट है और धोती स्टाइल का वीडियो भी मैंने पहले बनाया है, तो इसका लिंक मैं ऊपर आई बटन में दे दूंगी, आप जाके वहाँ से चेक कर सकते हैं। अभी मेरी जो साड़ी है उसको मैंने लेफ्ट लेग से नीचे से निकालते हुए उसको अपने फ्रंट में ले आई हूँ और जो ये हमारा फैब्रिक बचा है साड़ी का उसको हम प्लीट्स बना लेंगे और प्लीट्स को अच्छे से अरेंज कर लेंगे, एक साथ गैदर कर लेंगे। ये saree draping आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही यूनिक और बहुत ही स्टाइलिश लगती है। इस लुक को आप किसी भी कुर्ती के नीचे भी ट्राई कर सकते हैं, वो एक जो लुंगी टाइप लुक होता है वो आपका लगेगा इसमें। तो सारी प्लीट्स को अच्छे से अरेंज करने के बाद यहाँ पर हम इसे बैक साइड में टक कर लेंगे और लगभग अंदर उतना टक करेंगे कि जो हमारा जो पीछे वाला फैब्रिक है वो हमारे लेग पर ना आए, जिससे कि हम कंफर्टेबली चल पाएँ। उसके बाद जो हमारा बचा हुआ फैब्रिक है इसको हम अपने राइट लेग के नीचे से नहीं निकालेंगे, बस इसको हमने ऐसे ही रखना है और यहीं से हमने प्लीट्स बना लेनी है। और सारी प्लीट्स को एक साथ बनाने के बाद इसको यहाँ पर हम अरेंज कर लेंगे अच्छे से। तो यहाँ पर मैं प्लीट्स आपको थोड़ी सी जल्दी जल्दी बना के दिखा रही हूँ। अगर आप ये देखना चाहते हैं कि साड़ी की प्लीट्स को कैसे बनाते हैं और पल्लू की प्लीट्स है उनको कैसे बनाते हैं, तो ये जो पिक्चर आपके सामने आ रही है इस वीडियो का लिंक मैं ऊपर आई बटन में दे दूंगी, अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो चेक कर सकते हैं। सेम उसी तरीके से जैसे हमने बैक में ये प्लीट्स को टक किया था उसी तरीके से फ्रंट में टक कर लेंगे और बैक और फ्रंट में हम दोनों को सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर दोनों में सेफ्टी पिन लगा लिया है, बट मैंने वीडियो में नहीं दिखाया, पर मैं सेफ्टी पिन लगा चुकी हूँ अंदर से। और उसके बाद अगर आप सेफ्टी पिन नहीं भी लगाना चाहते हैं, अगर आपकी not tight है तो उसके बिना भी आप इसको कैरी कर सकते हैं। बस आपको एक वेस्ट बेल्ट ऐड करनी होगी। तो अभी आप इसका फाइनल लुक देख रहे हैं। इस साड़ी लुक को अगर आप ब्लाउज़ के साथ पेयर नहीं करना चाहते हैं तो आप किसी भी अपनी कुर्ती या फिर इस तरह के वेस्ट कोट के साथ इसको ट्राई कर सकते हैं। ये मेरे भाई का वेस्ट कोट है। तो स्टाइल नंबर थ्री को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर अपनी जो साड़ी है उसको राइट लेग से निकाला है वापस से, जो कि हमने स्टाइल नंबर टू में वहाँ पर राइट लेग से नहीं निकाला था। यहाँ पर हम इसको राइट लेग से निकालने का बाकी साड़ी को फ्रंट में ले आएंगे। तो बाकी साड़ी को मैंने एज it is रखा है, बस मैंने पल्लू वाले पार्ट को ओपन किया है। बाकी साड़ी वैसे ही है जैसे कि स्टाइल नंबर टू में थी, और पल्लू वाले पार्ट में मैंने यहाँ पर थोड़े से चेंजेस किए हैं। बस अभी यहाँ पर मैं पल्लू को अरेंज कर रही हूँ। पल्लू को आपको कॉर्नर से पकड़ना है और पकड़ने के बाद जैसे जैसे प्लीट्स बनती जाएंगी उनको वैसे वैसे आपको अरेंज करते जाना है। तो यहाँ पर हमारा जो पल्लू बन के रेडी होगा वो zig zag स्टाइल का रेडी होगा। इससे पहले भी मैंने जो अभी आपके सामने पिक्चर शो हो रही है ये वीडियो बनाया है zigzag style saree draping का। अगर आप ये वीडियो देखना चाहते हैं इस saree draping का तो इसका लिंक मैं ऊपर आपको आई बटन में दे दूँगी, आप जाके वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो देखिए हमारा पल्लू कुछ इस तरीका आया आया है। इसके लिए आपको ज़्यादा एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, जैसे ही आप प्लीट्स को अरेंज करेंगे ये पल्लू अपने आप ही बन जाएगा।
तो जो हमारे पल्लू की फ्रंट की प्लीट्स है वो अरेंज हो चुकी हैं। जो बैक वाला जो ये पल्लू है इसको आप यहाँ पर टक कर सकते हैं या फिर इसको आप बैक में ऐसे भी छोड़ सकते हैं। बट मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ट्विस्ट दिया है। वेस्ट बेल्ट ऐड करने के बाद वो मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने पल्लू के साथ क्या किया है। बैक में अगर आप ऐसे ओपन रखेंगे तो भी अच्छा लगेगा, बट मैंने यहाँ पर ओपन नहीं रखा है। मैंने यहाँ पर यहाँ पर थोड़ा सा स्लीव्स का लुक दिया है एक साइड में। तो यहाँ पर मैंने जो बैक का जो पल्लू वाला पार्ट है छोटा सा, उसको मैं फ्रंट में ले आई हूँ और अच्छे से अरेंज करने के बाद यहाँ पर मैं कॉर्नर में सेफ्टी पिन लगा दूँगी, क्योंकि ये जो सिल्क वाली साड़ी होती है इसका जो पल्लू होता है वो तो काफ़ी थिक होता है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। तो ये शेप मेरी अपने आप बन गई है, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो मैंने एक स्लीव्स का लुक यहाँ पर दे दिया है। और ये जो साइड में मैंने सेफ्टी पिन लगाया है स्लीव्स की जगह पर, ये बिल्कुल भी यहाँ से आपकी साड़ी ख़राब नहीं होगी क्योंकि ये पीछे से ओपन है तो काफ़ी लूज़ है। आप अपना हैंड का मूवमेंट बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो ऊपर का लुक मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद आया है, बहुत ही स्टाइलिश लग रहा है ये स्लीव्स वाला लुक। आप लोगों को ये स्लीव्स वाला लुक कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
तो आज मैंने कुछ नया ट्राई किया है। अगर आपको मेरा ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि कौन सा साड़ी ड्रेपिंग आपको सबसे अच्छा लगा है। और अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, मेरे वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बाजू में जो बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मेरे आगे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.